प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। एक बार फिर से परमेश्वर का धन्यवाद हो आज की सुबह दिखाने के लिए कि परमेश्वर ने हमें जीवित रखा, सही सलामत रखा। एक नया संदेश लेकर आपके सम्मुख में उपस्थित हूँ और ये संदेश जो है, कल एक भाई ने मुझसे एक सवाल पूछा था कमेंट सेक्शन में, जिनका नाम है हर्षित सागर। उन्होंने कहा था कि आप क्रूस उठाकर चलने का जो है मतलब वो बताइए। तो आज इसी विषय पर मैं बातचीत करूंगा, तो बने रहिएगा मेरे साथ। मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपसे मुखातिब हूं और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Brother Raj Massey. मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि मेरे इस चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और मेरा नया वीडियो बिना व्यवधान के आपके पास पहुंच सके। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। और आप भी भाई हर्षित सागर के, के समान अगर कोई वचन आपको जानना है तो मुझे ज़रूर बताइए, मैं पूरी कोशिश करूंगा उस पर एक छोटा सा वीडियो बनाने की। तो आइए आज के इस वचन को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी प्रार्थना करेंगे। आइए मेरे साथ प्रार्थना में शामिल हो जाइए। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, तेरा धन्यवाद, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी बड़ाई करते हैं प्रभु, क्योंकि प्रभु तू इस योग्य। धन्यवाद देते हैं आज की सुबह के लिए जो तूने हमें दिखाई है। मैं विनती करता हूँ प्रभु जी, आज के दिन हमारे साथ रहना, हमारी अगुवाई करना। आज के इस वचन को शेयर करने के लिए मैं प्रभु जी विनती करता हूँ, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गूढ़ भेद की बातें इसमें छिपी हैं वो हम पे प्रकट करना। जितने भी लोग इस वचन को सुन रहे हैं, देख रहे हैं प्रभु जी, उन सब पर प्रभु मैं तेरी आशीष खोलता हूँ। प्रभु जी हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियां, बांझपन, बेरोजगारी, कर्जे अपने सामर्थ्य नाम के द्वारा दूर कर दे प्रभु। मैं धन्यवाद देता हूं प्रभु, तूने मेरी इस प्रार्थना को सुन लिया है। प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगता हूं, आमीन। Praise the Lord. तो आइए आज के इस वचन को शुरू करते हैं। हम निकालेंगे मरकुस की पत्री और उसका आठ अध्याय और उसके चौंतीस पद को मैं पढ़ूंगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है। यहाँ लिखा है, उसने भीड़ को अपने चेलों समेत पास बुलाकर उनसे कहा, जो कोई मेरे पीछे आना चाहे वह अपने आपे से इनकार करे और अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे हो ले। हालेलुया। क्रूस जो है वो श्राप का निशान है, क्योंकि वचन में लिखा है कि जो क्रूस पर लटकाया जाता है वो श्रापित है।
गलातियों की पुस्तक और उसका तीन अध्याय और उसका तेरह पद, यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है कि मसीह ने जो हमारे लिए श्रापित बना, हमें मोल लेकर व्यवस्था के श्राप से छुड़ाया, क्योंकि लिखा है जो कोई काठ पर लटकाया जाता है वह श्रापित है। यानी कि क्रूस जो है एक श्राप का निशान है, लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस पर अपने आप को देकर हमें सारे श्राप बंधन से, पाप से छुड़ा लिया। उसके बाद प्रभु यीशु मसीह मरकुस आठ अध्याय के चौंतीस आयत में हमसे कहते हैं कि अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे हो ले। आइए फिर से देखेंगे मरकुस आठ अध्याय और इसके चौंतीस पद में क्या लिखा है। यह लिखा है, उसने भीड़ को अपने चेलों समेत पास बुलाकर उनसे कहा, जो कोई मेरे पीछे आना चाहे वह अपने आपे से इनकार करे और अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे हो ले। अपना क्रूस उठाकर प्रभु यीशु मसीह के पीछे हो ले। अब समझिए कि क्रूस उठाने का मतलब है क्या। क्रूस जो है ना तो वो किसी कपड़े का है, ना किसी कागज का है, ना किसी तीली का है। तीली समझते हैं आप, जो माचिस की तीली होती है, पतली सी लकड़ी, ना उसका है, ना धागे का है। क्रूस जो है वो बहुत बड़े शतीर का बनता है, बहुत बड़ा, इतना बड़ा लकड़ा होता है जिसे लट्ठा कहा जाता है, और उसका बनता है क्रूस, और वो लकड़ी का होता है और बहुत भारी होता है। तो सबसे पहला अर्थ क्या है क्रूस उठाने का? आइए पहले वचन को देखेंगे, उसके बाद हम आगे चलेंगे। क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। इससे पहले प्रभु यीशु मसीह ने एक दृष्टांत कहा है, चुंगी लेने वाले और फरीसी के बीच एक प्रार्थना का एक किस्सा प्रभु यीशु मसीह ने बताया है। तो वहां पर यीशु मसीह कह रहे हैं कि जो अपने आप को छोटा बनाएगा वही बड़ा किया जाएगा। दीनहीन बना लेना, अपने को छोटा बना लेना, अपने को पोलाइट बना लेना, यीशु मसीह की शिक्षा ही ऐसी है। मत्ती की पत्री में हम पढ़ते हैं पांच अध्याय में कि यीशु मसीह ने कहा कि यदि कोई तेरे दाएं गाल पर थप्पड़ मारे तो बायां भी उसकी ओर फेर दे। तो यह है यीशु मसीह की शिक्षा। तो क्रूस उठाने का अर्थ क्या है, आप यहाँ पर देख लीजिए, चित्र में भी मैं दिखा रहा हूँ। जब हम क्रूस को उठाकर चलेंगे तो हमारा एंगल ऐसा होगा, हम झुक जाएंगे, क्योंकि क्रूस जो है वो किसी कागज का, तीली का, कपड़े का या धागे का नहीं बना है, वो मोटी लकड़ी का क्रूस है। जब हम उसे अपने कंधे पर उठाएंगे तो हमारा जो एंगल है वो बहुत झुका हुआ होगा। हम झुके हुए, झुका हुआ जीवन जिएंगे। अगर हमने क्रूस नहीं उठा रखा है तो हम ऐसे अकड़ के चलेंगे, हम सीधे होकर चलेंगे। अगर हमने क्रूस को उठा रखा है, क्रूस अपना लेकर चल रहे हैं हम, तो हम क्या कर रहे हैं, हम झुके हुए हैं। एक झुका हुआ जीवन हमें जीना है वचन के अनुसार, प्रभु यीशु मसीह के अनुसार। पहली बात। इसका दूसरा अर्थ है अपनी मृत्यु को अपने साथ लेकर चलना, अपनी मृत्यु को अपने साथ लेकर चलना, क्योंकि मसीहत ऐसा ही एक समुदाय है जहां पर कुछ पता नहीं कब में क्या हो जाए। हम रोड पर हैं या कहीं घर में हैं, कहीं पर भी हैं, आज यही हो रहा है। मसीहों के साथ जो सताव हो रहे हैं वो यही कारण है। तो क्रूस उठाने का दूसरा अर्थ है कि हम अपनी मृत्यु को अपने साथ लेकर चलें, ये दूसरा अर्थ है। और इसका तीसरा अर्थ है कि अगर हमने अपना क्रूस उठाकर चलना शुरू नहीं किया है तो हम प्रभु यीशु मसीह के योग्य नहीं हैं। देखिए, मत्ती की पत्री 10 अध्याय और उसके 38 आयत में लिखा है, और जो अपना क्रूस लेकर मेरे पीछे ना चले वह मेरे योग्य नहीं है। यानी कि जो एक झुका हुआ जीवन नहीं जी रहा है, जो अपनी मृत्यु को लेकर साथ में नहीं चल रहा है मसीही जीवन में, तो वो प्रभु यीशु मसीह के योग्य नहीं है। कंफर्ट जोन नहीं देता है प्रभु, एक मशक्कत वाला, एक मेहनती जीवन परमेश्वर हमको देता है। क्यों? क्योंकि उसके बाद हमें स्वर्ग में विश्राम मिलेगा। अभी नहीं, अभी हमें बहुत मेहनत करनी है, हमें अपने क्रूस को उठाकर चलना है, हमें एक झुका हुआ जीवन जीना है। लोग हमें मारेंगे, पीटेंगे, बहुत कुछ करेंगे, हमें सहन करना है, क्योंकि यीशु मसीह ने भी उसको सहन किया है। यीशु मसीह जब क्रूस पर लटके थे, लोगों ने उनके गालों पर थप्पड़ मारे, लोगों ने उनके मुंह पर थूका और उनको थप्पड़ मारकर कहा कि यदि तू भविष्यवक्ता है तो बता कि किसने तुझे मारा है। तब भी यीशु मसीह ऐसे लटके हुए हैं क्रूस के ऊपर और वो कहते हैं कि हे पिता, इन्हें क्षमा कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि ये क्या कर रहे हैं। Praise the Lord. ऐसे ही जीवन प्रभु हमारा भी चाहता है, इसलिए वो कहता है कि अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे हो ले। जब तक हम अपना क्रूस नहीं उठाएंगे, हम पोलाइट नहीं होंगे, हम हम्बल नहीं होंगे, हमारा जीवन झुका हुआ नहीं होगा, हम छोटे बनकर नहीं जिएंगे, हमारे अंदर घमंड होगा, अकड़ होगी, हम अपने आप को बहुत अच्छा समझेंगे, बहुत बड़ा समझेंगे, हमारा रुतबा अलग होगा। हम चाहे कितने ही बड़े ओहदे पर क्यों ना हो, हमें पोलाइट होकर, बहुत ही हम्बल होकर, दीनहीन होकर अपने जीवन को व्यतीत करना है, क्योंकि क्रूस उठाने का अर्थ यही है। और दूसरी बात यह है कि जब क्रूस हम उठाकर चलते हैं तो हम अपनी मृत्यु को अपने साथ लेकर चलते हैं, क्या जाने कब क्या हो जाए। Praise the Lord. तो आज आपने इस विषय को जाना है कि क्रूस उठाने का अर्थ क्या है। यदि बात आपके समझ में आ गई है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और लोगों तक पहुंचाइए ताकि और लोग भी इस बात को जान सकें। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। Praise the Lord.